हाय फ्रेंड, जय श्री कृष्ण। आज हम बनाएंगे sweet डिश, इसमें बनाएंगे गुंदी। चलो रेसिपी शुरू करते हैं। चलो फ्रेंड, हम पहले दो कप बेसन ले लेंगे। उसके अंदर दो कप मैंने बेसन ले लिया है। उसके अंदर वन फोर्थ स्पून एकदम छोटी वाली उसमें सोडा ऐड कर देंगे और एक कप पानी ले लेंगे और उसको अच्छी तरह से बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। इसी तरह से हमारा बैटर बनने के बाद मुझे थोड़ा गाढ़ा लगा था तो हम एडजस्ट कर लेंगे थोड़ा पानी एक्स्ट्रा डालकर। मतलब कि दो कप बेसन के अंदर मुझे एक कप पानी से दो तीन टेबलस्पून ज़्यादा पानी लगा है इसके अंदर। तो हमारा बैटर अच्छी तरह से बनकर तैयार हो गया है। इस तरह से उसको अच्छी तरह से हम फेंटेंगे। फेंटने से पहले मैं बताती हूँ कि पानी की कटोरी में हम डालेंगे उसको, तो आप देख सकते हो वो नीचे बैठ गया है। तो अब हम इतना फेंटेंगे कि हमारा बैटर तरने लगेगा पानी के अंदर, तब तक इस तरह से हमको फेंटना है, तो ही हमारी गुंदी एकदम सॉफ्ट बनेगी। तो अब आप देख सकते हो पानी के अंदर मैंने डाला तो वो एकदम ऊपर आ गया था। देख सकते हो कि नीचे बैठा नहीं था। तो इस तरह का हमारा बैटर होना चाहिए। तो अब हम ये छन्नी लेकर इसके अंदर ही हम फिर से बनाएंगे गुंदी। तो हम छन्नी के ऊपर बैटर डालेंगे।
तो आप देख सकते हो हमारी बूंदी अच्छी तरह से गिरने लगी है। ये बूंदी में मैंने थोड़ा सा सोडा डाला था, इससे हमारी बूंदी सॉफ्ट होगी। तो हमको बूंदी को अच्छी तरह से पकाकर उसको निकाल लेना है। इसी तरह से हम फिर से छन्नी को साफ करके ही लेना है, वो मत भूलना, वरना वो बूंदी हमारी अच्छी नहीं बनेगी डायरेक्ट लोगे तो। तो हम दूसरा भी डालने लगे हैं। तो हम बूंदी निकाली है, उसमें से चेक करेंगे और आपको दिखाएंगे कि एकदम सॉफ्ट बनी है। दबाते हैं तो एकदम सॉफ्ट है। इस तरह की बूंदी होनी चाहिए हमको मीठी बूंदी करने में। तो सब बूंदी मैंने बनाकर तैयार की है। तो अब हम उसके अंदर चाशनी बनाएंगे। तो जितना हमने बेसन लिया है उसी माप से हमको चीनी लेना है। तो मैंने दो कटोरी बेसन लिया था, तो मैंने दो ही कटोरी चीनी ली है और थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है इसके अंदर। ये माप रखेंगे तो हमारी चाशनी बचेगी नहीं और अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा बूंदी इसके लिए। तो इस तरह से हम मिक्स करके उसकी चाशनी बनाकर तैयार करेंगे। और आपको खास ध्यान रखना है, इसके अंदर चाशनी में ज़्यादा नहीं होना देना है। हमारी चीनी अच्छी तरह से पिघल जाए और इस तरह से हमारा बनने लगे और थोड़ा चिकना हो जाए तब तक ही रखना है हमको ये गैस की फ्लेम चालू। तो हमारी चीनी पिघल गई है और हमारे चीनी में थोड़ी सी चिकास आ गई है अब। तो हम इसके अंदर थोड़ा सा घी ऐड कर देंगे, इससे बूंदी का फ्लेवर बहुत मस्त आता है। इसके लिए वो ऑप्शनल है, आपको नहीं डालना तो भी चलता है, मगर मुझे पसंद है इसके लिए मैंने थोड़ा डाला है। और थोड़ा सा काजू और थोड़ा सा टूटी फूटी ऐड करेंगे।
और फिर उसको मिक्स कर लेंगे पहले। अब मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है, तो अब हम उसके अंदर बूंदी ऐड कर देंगे। और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी आपको लग रहा है कि चाशनी हमारी बचेगी, मगर थोड़ी देर के बाद ठंडा हो जाए तब तक हम वेट करेंगे तो हमारी चाशनी एकदम सॉफ्ट हो, पूरी सॉस लेगी और हमारी बूंदी एकदम बनकर तैयार हो गई है। तो आप देख सकते हो हमारी बूंदी तैयार है। आप भी ज़रूर ट्राई करना घर पे बनाना।
चलो फ्रेंड, हमने बूंदी बनाकर तैयार कर ली है। तो इस रेसिपी पर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और फॉलो करना भूले नहीं। Bye bye.